तुम, हाँ तुम तुम बार बार में स्टूडियो के चक्कर नहीं काटना चाहते, है ना? उनके घंटों के हिसाब से अपने पैसों का बंटा नहीं लगवाना चाहते, सही बात है। और तुम म्यूजिक प्रोड्यूसर को भी पैसा नहीं देना चाहते क्योंकि तुम्हें सारी बीट्स यूट्यूब से मिल जाती है, सही कह रहा हूँ। तो आज मैं तुमको बताने वाला हूँ कि तुम कैसे अपना Home Studio बना सकते हो अपने घर के किसी भी बेकार पड़े कमरे में, जैसे कि मैंने बनाया हुआ। भाई और उनकी बहनों, मैं हूँ तुम्हारा भाई जीतू और तुम्हारा स्वागत है आज की इस स्पेशल वीडियो में। मुझे पता है कि आज की वीडियो की आसपास की चीज़ें इतनी खास नहीं दिख रही है, लेकिन अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहें और ये नीचे जो ज्वाइन बटन दिया ये दबाएं तो हो सकता है मैं अगली वीडियो शूट करने के लिए एक लैम्बोर्गिनी खरीद लाऊं। और हाँ, तब तक अगर आपको अपने सॉन्ग्स की मिक्सिंग मास्टरिंग जो कि आपसे नहीं हो रही है उसके लिए मेरी सर्विस चाहिए तो भाई का ईमेल डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और अब बात करते हैं मुद्दे की। तो भाई लोग, Home Studio बनाना एकदम आसान है, एकदम हलवा है एकदम। हर कोई आजकल Home Studio बना रहा है, लेकिन हर कोई सही से नहीं बना रहा है। तो आज मैं तुम लोगों को ए टू जेड सब कुछ बताने वाला हूं, सब कुछ, कि तुम कैसे अपना एक मस्त Home Studio बना सकते हो। तो चाहे तुम्हें कुछ भी पता नहीं है कि Home Studio बनाने के लिए क्या चाहिए होगा, उसको कैसे कैसे यूज करना है, तो मैं सब कुछ बताने वाला हूं। तो यहां पे तुम खड़े हो कि तुमको कुछ पता नहीं है और ये वीडियो तुमने पूरी देखी, यहां पे जब तुम पहुंचोगे तो तुमको सब कुछ पता होगा। तो शुरू करें, लेकिन उससे पहले एक जरूरी बात कि अगर अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो कर लेना, लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में। ओके, चलो शुरू करते हैं। तो चलो जल्दी से बात करते हैं कि Home Studio बनाने के लिए कौन-कौन सी चीजें हैं जिनकी जरूरत पड़ने वाली है। और भाई तुम अपना Home Studio कहीं भी बना सकते हो, अपने बेडरूम में, अपने लिविंग रूम में, अपने बाथरूम में, अपने टॉयलेट, ये कुछ ज्यादा हो गया। तो भाई लोगों मैं बताता हूं वो आइटम जिनकी जरूरत पड़ेगी Home Studio बनाने के लिए। सबसे पहला जो आइटम होगा जिसकी जरूरत पड़ेगी वो होगा एक कंप्यूटर, क्योंकि कंप्यूटर ही मेन चीज होता है Home Studio की, जिसमें सारी चीजें आके जुड़ती है और जिससे म्यूजिक बनती है, एडिट होती है, सारा काम होता है कंप्यूटर में। तो एक कंप्यूटर की जरूरत पड़ेगी तुमको। वो कंप्यूटर चाहे तो विंडोज का हो सकता है, चाहे मैक का हो सकता है, इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। पुराना कंप्यूटर है काम में ले सकते हो, बस थोड़ा बहुत ठीक होना चाहिए। रैम जो है मिनिमम फोर जी बी रैम तो होनी चाहिए और प्रोसेसर भी ठीक ठाक होना चाहिए। एकदम घटिया होगा तो काम नहीं करेगा, लेकिन थोड़ा बहुत ठीक है तो काम चल जाएगा। और भाई लोग जो भी चीज़ें चाहिए होगी उनमें जो बेस्ट चीज़ें हैं जिनको बहुत सारे प्रोड्यूसर काम में लेते हैं, उनके रिव्यूज़ को देख के सारा समझ के बातें मैंने अलग-अलग के लिंक्स दिया नीचे, तो उनको जाके अमेज़न पे वहां से देख सकते हो। सेकंड जो चीज़ है मेरे भाई लोगों वो है ऑडियो Interface. ऑडियो Interface जो है वो काम आता है तुम्हारे Microphone को, जो कि होगा कुछ इस तरीके से। इसका देखो मैं हटा देता हूँ, ये हो गया Microphone. और बाकी तुम्हारे जो Speakers है जैसे यहाँ पे पड़े हैं, इनको कंप्यूटर से जोड़ने के लिए बीच में जो चीज काम आएगी वो होगा ऑडियो Interface. तो ऑडियो Interface जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी चीज है। तो फर्स्ट चीज कंप्यूटर, सेकंड चीज ऑडियो Interface. अब चलते हैं तीसरी चीज पे। तीसरी चीज होने वाली है सॉफ्टवेयर। हाँ जी, कंप्यूटर जो है उसमें एक सॉफ्टवेयर डालना पड़ेगा जिसको हम बोलते हैं digital audio work station, DAW। ये बहुत सारी कंपनियों के आते हैं, बहुत सारे आते हैं, कई फ्री के आते हैं, कई पैसे वाले आते हैं, कोई सा भी काम में ले सकते हो। साउंड पे फर्क नहीं पड़ता, यानी कि हर सॉफ्टवेयर का साउंड एक ही आता है, लेकिन प्रोसेसिंग की टेक्निक्स थोड़ी अलग हो सकती है, प्लगइन्स थोड़े अलग हो सकते हैं। तो जो भी समझ में बैठे वो ले सकते हो। मैं जो है इस चैनल पे FL Studio की ही बातें करता हूँ, क्योंकि FL Studio का ही चैनल है, ये सारी FL Studio गैंग है, तो मैं तो सजेस्ट करूंगा FL Studio, बाकी कुछ भी ले सकते हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। चौथी जो चीज है मेरे भाइयों वो है केबल्स। हाँ जी, ये देखो, ये केबल, यहाँ पे केबल, वहां पे केबल, जो भी Home Studio में केबल ही केबल मिलेगी, क्योंकि हर चीज को एक दूसरे से जोड़ने के लिए केबल होनी आवश्यक है। जैसे स्पीकरों को जोड़ोगे अपने ऑडियो Interface के साथ में, Microphone को जोड़ोगे ऑडियो Interface के साथ में, कंप्यूटर के साथ में कई चीजों को जोड़ोगे तो बहुत सी केबल चाहिए होगी। मेनली जो केबल Home Studio में काम आती है वो है XLR cable. XLR cable mainly काम आती है आपके Microphone को ऑडियो Interface से जोड़ने के लिए, कई जो है मॉनिटर स्पीकर है इनको अपने ऑडियो Interface से जोड़ने के लिए। बाकी एक TRS केबल आती है, वो अपने इंस्ट्रूमेंट्स है, जैसे वहां पे वो पड़ा है, इसको डायरेक्ट रिकॉर्ड करना चाहो तो उसके लिए, गिटार को डायरेक्ट रिकॉर्ड करना चाहो उसके लिए, और मॉनिटर्स को भी उससे जोड़ सकते हो। और USB केबल है जो आती है मिडी कीबोर्ड को अपने कंप्यूटर से जोड़ने के लिए और अपने जो भी चीज़ें हैं बाकी की उनको ऑडियो Interface को कंप्यूटर से जोड़ने के लिए। तो USB, XLR और TRS तीन टाइप की केबल्स की जरूरत पड़ेगी। अभी मैं बताने वाला हूँ सब कुछ की कैसे क्या चीज़ किस में घुसा के कैसे कनेक्ट होती है कि एक पूरा Home Studio setup होता है। तो चीजों को बस लिखते रहो और समझते रहो, लास्ट में मैं सब कुछ जोड़ दूंगा। पांचवी जो चीज है मेरे भाइयों वो है स्टूडियो मॉनिटर स्पीकर, ये जो सामने पड़े हैं, या फिर स्टूडियो मॉनिटर Headphone. एक ही ले सकते हो, बजट कम है तो Headphone ले लो। स्पीकर की स्टार्टिंग में कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन बजट मस्त है, पैसे की कोई कमी नहीं है, तो दोनों ले लो, क्योंकि दोनों अपनी अपनी जगह बहुत काम आते हैं। Speakers थोड़े महंगे आते हैं, तो ये ज़रूरी नहीं है कि तुम बहुत महंगे वाले ही लो मेरे भाई, कोई सा भी ले सकते हो, किसी से भी कुछ भी रिजल्ट निकाल सकते हो, कोई भी स्पीकर खराब नहीं आता, सब अपनी अपनी एक अलग उनमें विशेषता आती है, तो जो चाहो वो ले सकते हो। नीचे जो लिंक मैं दे रहा हूँ वो मैं इस हिसाब से क्लासीफाई मैंने करने की कोशिश की है कि उसमें एक रेंज, बड़ी सी रेंज से, मतलब जैसे ऊपर वाले लिंक को चालू करोगे ना, ऊपर वाले लिंक को खोलोगे वो थोड़ा सस्ते वाला होगा, नीचे वाला उससे महंगा, उससे महंगा, उससे महंगा, इस तरीके से। लेकिन उनमें से कोई सा भी खराब नहीं है, तो अपने बजट को पहले ध्यान रखना, जबरदस्ती महंगी चीज़ खरीदने की जरूरत नहीं है। और जरूरी ये भी नहीं है कि अभी स्टूडियो मॉनिटर खरीदो ही, पैसे खरीद सकते हो, नहीं तो एक Headphone खरीद लो, काम चल जाएगा, बाद में पैसे होंगे, मॉनिटर खरीद लेना। छठी जो चीज़ है मेरे प्यारे मित्रों वो है ये Microphone. ये सबसे मेन चीज़ है, क्योंकि अगर आप गाना चाहते हो, खुद सिंगर हो, रैपर हो, what ever you are, तो एक Microphone बहुत जरूरी होगा। और मान लो म्यूजिक प्रोड्यूसर भी हो और आर्टिस्ट को बुलाना चाहते हो अपने स्टूडियो में और बोलते हो रिकॉर्डिंग करवाना चाहते हो, उससे थोड़ा पैसा कमाना चाहते हो, then also you will need a microphone. और Microphone जो लेना है वो एक ऐसा लेना है जो ज़्यादा ही ना तो महंगा हो ना ज़्यादा सस्ता हो। देखो खूब महंगे Microphone भी आते हैं, खूब ज़्यादा महंगे, बीस बीस तीस तीस लाख रुपए के, उधर नहीं जाना है अपना, क्योंकि ज़िंदगी सारी Microphone में ही नहीं लुटा देनी है। और एकदम सस्ते वाला भी नहीं खरीदना है जैसे बी एम एट हंड्रेड, क्योंकि पैसा खराब करने के लिए भी अपने पास नहीं है। तो जैसा बजट है उसके हिसाब से आप Microphone खरीद सकते हो, पाँच हज़ार से लेके दस बारह हज़ार के बीच में, और ठीक बजट है थोड़ा तो बीस हज़ार तक भी जा सकते हो। और खूब पैसा है, पैसे की कोई कमी नहीं, फिर तो जो मन में है वो ले लो। लेकिन मैंने उसी तरीके से Microphone को भी डाला है कि एक मतलब फर्स्ट सस्ता, फिर महंगा, फिर महंगा, महंगा। लेकिन ये मत समझना कि सस्ता है तो उससे बढ़िया रिकॉर्डिंग नहीं होगी। भाई सस्ती चीज़ों से भी एकदम धमाका कर सकते हो। महंगी चीज़ें थोड़ी बहुत ठीक आती है, लेकिन सस्ती चीज़ें भी मस्त आती है। तो Microphone में दो टाइप के Microphone आते हैं, एक तो ये है, यह कंडेंसर Microphone, ये है ऑडियो टेक्निका का एटी ट्वेंटी ट्वेंटी, ये दस से बारह हज़ार रुपए के बीच में मिल जाता है। दूसरा एक आता है कंडे, ये तो कंडेंसर Microphone हो गया, एक आता है डायनेमिक Microphone. डायनेमिक Microphone लोगे सस्ते मिल जाएंगे कई कंपनियों के। मैंने एक काम में लिया था जो कि था आहूजा कंपनी का। आहूजा कंपनी जो है इंडिया की कंपनी है, जब अपने लाइव भजन वजन की प्रस्तुति देते हैं लोग, उसमें बहुत काम में लिए जाते हैं। तो वो डायरेक्ट वो भी एक्सएलआर से जुड़ता है, तो ऑडियो Interface से जुड़ गया। वो पाँच सौ रुपये का Microphone था, लेकिन उसका आउटपुट वाज ऑसम भाई, एकदम टकाटक आउटपुट था। एक गाना है मेरा जिसका मैं लिंक दूंगा नीचे, वो मैंने उस पाँच सौ रुपये वाले Microphone से रिकॉर्ड किया है, विश्वास नहीं होगा तुम लोगों को। और उसके अलावा दो हज़ार रुपये में ए के जी के भी डायनामिक Microphone मिल जाते हैं। तो इन दोनों फर्क ये है कि डायनामिक जो Microphone होता है वो कम सेंसिटिव होता है, लेस सेंसिटिव, और ये जो भाई है ये थोड़ा ज़्यादा सेंसिटिव होता है। तो अगर कमरा जो है खाली है, कोई ऐसे कमरे में स्टार्ट कर रहे हो जो एकदम खाली है, जिसमें कुछ भी नहीं, जैसे मैंने ये चादर वदर टांगी हुई है, ये इसीलिए कि इको थोड़ा कम हो जाए। तो अगर तुम्हारा कमरा खाली है तो तुम एक डायनामिक Microphone ले सकते हो, बजट कम है तो भी डायनामिक Microphone ले सकते हो, पाँच सौ वाला, हज़ार वाला, दो हज़ार का, एक के जी वाला, और उससे स्टार्ट कर सकते हो। That will be a good choice. और पैसे हैं तो then buy a good condenser microphone. Rapper जो भी लोग हैं और बाकी जो स्टार्ट करते हैं सिंगिंग, वो एटी ट्वेंटी ट्वेंटी लेना पसंद करते हैं। बहुत से, बहुत से आर्टिस्ट देखे हैं हमने, बड़े बड़े आर्टिस्ट है वो भी एटी ट्वेंटी ट्वेंटी पे, ऑडियो टेक्निका एटी ट्वेंटी ट्वेंटी पे रिकॉर्ड करते हैं। बाकी जो Behringer के हैं वो भी मस्त आते हैं, तो भाई कोई दिक्कत नहीं है, कोई सा भी ले लो। पर दिल में ये मत करना कि मैंने सस्ता ले लिया तो मुझसे अब काम नहीं होगा। जो करना चाहो वो कर सकते हो, चाहे Microphone कोई सा भी हो भाई। Gear doesn't matter, your ear matters. Okay, ये चीज ध्यान रखना। तो भाई लोग अब बताता हूं अगली चीज, और अगली चीज़ कुछ है ही नहीं, बस तुम्हारा home studio कंप्लीट हो चुका है, तुम्हें पता चला गया, नहीं चला ना, वही तो बात है। Home studio के लिए तुम्हें बस इतनी ही चीज़ें चाहिए। मैंने क्या बताया, सबसे पहले बताया एक कंप्यूटर जो डेस्कटॉप या लैपटॉप कुछ भी हो सकता है। उसके बाद मैंने बताया एक ऑडियो Interface, उसके बाद मैंने बताया Speakers, उसके बाद मैंने बताया स्टूडियो मॉनिटर, Headphones, उसके बाद मैंने बताया केबल चाहिए होगी, उसके बाद मैंने बताया Microphone चाहिए होगा और एक स्टैंड जो मैं शायद हो गया भूल गया हूँ, Microphone को अपने डेस्क से टांगने के लिए या फिर आप नीचे रखने वाला स्टैंड लेना चाहते हो तो वो भी ले सकते हो, जिससे भाई गाओगे जब तो Microphone को हाथ में थोड़ी रखोगे, स्टूडियो बना रहे हो बढ़िया Home studio, तो मस्त एक स्टैंड लगाने का एंड जस्ट उस पर Microphone को टांगने का और रिकॉर्ड करने का मेरे भाई। और अब भाई मैं बताता हूं कि कौन सी चीज़ किस में घुसती है और किधर से घुस के किधर से निकलती है, तो कैसे क्या कनेक्शन होते हैं। Home studio की सारी चीजें बताने से लेके उसके सारे कनेक्शन करवाने तक की ये कंप्लीट वीडियो होगी। तो इस वीडियो को पूरा देख लिया तो भाई फिर कुछ और देखने की जरूरत ही नहीं है, इससे एकदम मस्त काम चल जाएगा। तो दिखाऊं क्या अब मैं किसको किस में घुसा रहा है मैंने, चलो देखते। तो चलो भाई लोग, जैसे जैसे मैंने बताया था वैसे वैसे मैं दिखा देता हूँ। सबसे पहले लैपटॉप कोई सा भी हो सकता है, मेरे पास डेल का लैपटॉप है, आप कोई सा भी रख सकते हो। मेरा लैपटॉप में क्या है, कौन सा प्रोसेसर है वगैरह वगैरह, ये देख सकते हो भाई। AMD का तो ग्राफिक्स कार्ड है और इंटेल का i5 processor है। इतना आपके पास है तो बहुत मस्त है, ये भी नहीं है तो छोटे से भी काम चल जाएगा थोड़े दिन के लिए। तो उसके बाद मैंने बताया ऑडियो Interface, ये देखो ऑडियो Interface इसको बोलते हैं भाई, ऐसा डब्बा आता है एक, ये डब्बा जो है ये अलग अलग कंपनियों का आता है, Focusrite का भी आता है और Behringer का भी आता है और जो है कई और कंपनियों का आता है, M-Audio का, इसका उसका, किसी का भी ले सकते हो, ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। बस उसके रिव्यू देख लेना अमेज़न पे जाके जब भी खरीदो। मैं नीचे जितने मेन मेन हैं उनके सबके लिंक दे रहा हूँ, जो भी बजट में बैठे भाई वो ले सकते हो। अभी देखो इस डब्बे में मैंने कहा था कि ये डब्बा काम आता है तुम्हारे Microphone, जो कि ऐसा दिखता है, देखो ये ऑडियो टेक्निका एटी ट्वेंटी ट्वेंटी, ये जो Microphone है इसको और इन Speakers को इस लैपटॉप से जोड़ने के लिए, क्योंकि इनको सीधा इस लैपटॉप में नहीं घुसा सकते हो कि इधर से पकड़ा इसमें घुसा दिया, ऐसा नहीं होगा। तो ये बीच में एक चीज़ आएगी। तो देखो ये Microphone का तार यूँ आ रहा है, यूँ आके और फिर यूँ जा रहा है इसमें ऑडियो Interface में, और फिर ये ऑडियो Interface की जो केबल है यूएसबी, ये जाएगी लैपटॉप में यूँ। तो लैपटॉप में सिर्फ एक चीज़ कनेक्ट होगी, वो क्या, ये एक केबल, देखो ये लाइट जल गई इसमें, ये सिर्फ एक केबल लैपटॉप में कनेक्ट होगी और बाकी सारी चीज़ें इससे कनेक्ट होगी। तो देखो ये Microphone इससे कनेक्ट हुआ हुआ है। और अगर मैं इनकी बात करूँ, ये जो है JBL के स्पीकर है, स्टूडियो मॉनिटर, इनकी अनबॉक्सिंग की है मैंने, देख लेना वीडियो देखना चाहो तो। तो अगर इनकी बात करूँ तो देखो ये यहाँ से इनकी केबल निकल के जा रही है और फिर ये इधर से पीछे से ऑडियो Interface के अंदर जा रही है। तो ऑडियो Interface एक तरीके से हब बन गया सारी चीज़ों का ना, इसकी भी देखो ऐसे जा रही है और वो भी हो रही है कनेक्ट। तो चलो ये तो चीज़ें हो गई ये। उसके बाद ये जो कीबोर्ड माउस है ये तो लैपटॉप की एसेसरी है, इनको Home studio के अंदर नहीं लेंगे हम। उसके अलावा बात करते हैं हम इसकी, तो ये जो है ये है ऑडियो टेक्निका वाला Headphone जो मैंने बताया था, Headphone की जरूरत पड़ेगी। और उसके साथ में केबल्स जो मैंने बताई थी कि केबल्स कौन कौन सी होती है, देखो मैंने टीआरएस केबल के बारे में बताया था, मैं निकाल के दिखाता हूँ अगर ये निकल जाती है तो। ये तो है एक्सएलआर केबल, देखिए ये है एक्सएलआर केबल, इस तरीके की आती है एक्सएलआर केबल। तो ये दोनों साइड्स लगती है, Microphone के लिए काम आती है स्पेशली। और टीआरएस केबल की जो मैंने बात बताई थी, टीआरएस केबल कैसी आती है, टीआरएस केबल दिखाता हूँ मैं। टीआरएस केबल देखो ये लग रही है स्टूडियो मॉनिटर्स में, ये इसको टीआरएस बोलते हैं, तो ये टीआरएस केबल है, ये काम में ले सकते हो। और स्टूडियो मॉनिटर में एक्सएलआर भी लगती है, देखो यहाँ पे एक्सएलआर का पोर्ट दिया हुआ, तो ये भी काम में ले सकते हो। दोनों में कोई सी भी ले सकते हो, कोई सी मंगवा सकते हो। तो ये दो केबल तो चाहिएगी, ठीक है। और उसके बाद में जो मैंने यूएसबी केबल्स की बात की थी वो आती है इनके साथ में, जो ऑडियो Interface इसके साथ में मिल जाएगी, तो उसके लिए प्रॉब्लम लेने की कोई जरूरत है नहीं। और बाद में जो अपना सॉफ्टवेयर है वो आपको लैपटॉप में इंस्टॉल करना पड़ेगा। और भाई लोग ये हो गया भाई अपना जो Home Studio वो तैयार। तो भाई मैंने लगभग लगभग सभी बातें बता दी Home Studio के बारे में, जो भी मैं बता सकता था, जो भी जरूरत पड़ेगी चीज़ों की, तो ये चीज़ें ला सकते हो। और दिमाग में ये बर्डन मत लेना कि मेरे पास कमरा ऐसा है, छोटा है, ये है, वो है, ये सब बोलते हैं फालतू की बातें। जो स्टार्ट करना चाहते हो, जहाँ जैसी जगह है ना वैसी लो। और टेबल जैसे मैंने दिखाया कि टेबल देखो मेरी ये है, आपके पास जो भी टेबल हो भाई वो टेबल काम में ले सकते हो। और उस चीज़ की मेरे ख्याल से मैं बात करना भूल गया, जिस पर मैं थोड़ा सा फोकस करके दिखाता हूँ। नहीं हुआ, अरे हो जा भाई, ये हो गया। तो वो चीज़ जो है वो भी आपके लिए जो है मैंडेटरी नहीं है, वो एक तरीके से ऑप्शनल है। अगर पैसे हैं तो ला सकते हो। मीडी कीबोर्ड बोलते हैं उसको, उससे अपना जो है धुन निकाल सकते हो और बाकी अपने लैपटॉप के कीबोर्ड से भी काम निकाल सकते हो अगर पैसे नहीं है तो स्टार्टिंग में। तो ये सारी चीज़ें चाहिएगी, ये चीज़ें ले आओगे तो भाई साहब फिर स्टूडियो Home Studio हो गया कंप्लीट। फिर बार बार में उन स्टूडियो के चक्कर काटने की जरूरत नहीं है और उनको जो है हज़ार पंद्रह सौ रुपये घंटे के हिसाब से देने की जरूरत नहीं है, तो वो खर्चा तुम्हारा बच जाएगा। और जब मन में आओ, जब मन में आए आ सकते हो, अपने स्टूडियो में रिकॉर्ड कर सकते हो और जो भी डालना चाहते हो दुनिया के साथ वो डाल सकते हो। और अभी जब लॉकडाउन का हिसाब किताब चल रहा है तो लोग वैसे भी नहीं जा पा रहे हैं कहीं पे, तो अपने Home Studio होने का सबसे अच्छा फायदा ये है कि आराम से अपनी रिकॉर्डिंग कर सकते हो। और अगर बीट नहीं बनती है या फिर रिकॉर्डिंग करने के बाद मिक्सिंग नहीं होती है, उसके लिए मेरे जैसे आदमी बैठे हैं, उनसे बात करो, ईमेल करो, नीचे मैंने दिया अपना भी ईमेल, और भी कोई मिले तो उससे बात करो, वो आपकी मिक्सिंग विक्सिंग कर देंगे। लेकिन सबसे मेन चीज़ होती है रिकॉर्डिंग की, और रिकॉर्डिंग तो आपको खुद ही करनी पड़ेगी, Home Studio होना बहुत जरूरी है। और बाकी मैं बीट मेकिंग सारी चीज़ें सिखाता ही हूँ, तो इस चैनल से सीख भी सकते हो और खुद का खुद भी एक म्यूजिक प्रोड्यूसर बन सकते हो। तो भाई लोग ये थी आज की वीडियो, मस्त लगी लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब नहीं किया जरूर करना, और कमेंट करना कुछ नहीं समझ में आया है, और सब कुछ समझ में आ गया तो भी कमेंट कर देना कि भाई सब कुछ समझ में आ गया है। और बाकी आगे कुछ और जानना चाहो, पूछना चाहो तो कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं कमेंट्स का रिप्लाई करता हूँ। ओके भाई लोग, तो जैसा मैं कहता हूँ बीट बनाते रहो और मजे करते रहो। चलता हूँ।